Hello and welcome to my channel English Grammar. देखिए आज आपको स्ट्रक्चर नंबर थर्टीन बतलाने वाले हैं। इसके पहले बारह स्ट्रक्चर नहीं ट्वेल्व स्ट्रक्चर्स को बता दिया गया है। स्ट्रक्चर आज है subject plus is am are plus thinking of plus V four plus O W. O W का मतलब होता है अदर वर्ड। देखिए थिंकिंग जो है वो थिंक सबसे बना है, इसके बाद हम ऑफ प्रीपोजिशन का प्रयोग करेंगे। कहता है कि मैं एक किताब लिखने का सोच रहा हूँ या मैं एक किताब लिखने के बारे में सोच रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा, पहले बनाइएगा मैं सोच रहा हूँ, कोई भी काम करने के बारे में सोच रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा मैं सोच रहा हूँ का I am thinking. हालांकि मैं एक बात बता दूँ, ग्रामेटिकली ये सेंटेंस गलत माना जाएगा। कारण है कि थिंकिंग वर्ड का प्रयोग किसी भी कंटिन्यूअस टेंस में नहीं करते हैं, लेकिन बोलचाल के भाषा में आप कर सकते हैं। तो आप पूछेंगे इसका प्रयोग हम कहाँ करेंगे, तो इसका प्रयोग हम सिंपल प्रेजेंट में कर सकते हैं। मतलब थिंकिंग वर्ड का प्रयोग किसी भी कंटिन्यूअस टेंस में हम नहीं करते हैं, लेकिन आप बोलचाल के भाषा में कर सकते हैं और यहाँ आप कीजिएगा भी। देखिए कह रहा है कि मैं सोच रहा हूँ का I am thinking, उसके बाद प्रीपोजिशन कौन होगा, ऑफ। एक किताब लिखने के बारे में या किताब लिखने का, तो कहते हैं राइटिंग अ बुक। अब ऑफ एक प्रीपोजिशन है, इसीलिए यहाँ पे हम क्या किए हैं, राइटिंग मतलब we four का प्रयोग कर दिए हैं। देखिए आपको पहले ही बताया गया है कि जहाँ भी प्रीपोजिशन होगा उसके बाद में क्या करेंगे, we four तो आएगा ही। तो आप देख रहे हैं कि ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है, इसीलिए वहाँ पे हम we four का प्रयोग किए हैं। वे लोग दिल्ली जाने का सोच रहे हैं या वे लोग दिल्ली जाने के बारे में सोच रहे हैं। तो पहले बनिए कि वे लोग सोच रहे हैं, तो they are thinking. इसके बाद में प्रीपोजिशन कौन हो जाएगा, ऑफ। और कहाँ, तो दिल्ली जाने का, तो कहते हैं गोइंग टू दिल्ली। देखिए ऑफ प्रीपोजिशन है, इसलिए यहाँ पे हम क्या किए हैं कि गोइंग शब्द का प्रयोग किए हैं। आगे है हम लोग गाना गाने के बारे में सोच रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, हम लोग सोच रहे हैं का we are thinking, we are thinking, उसके बाद में प्रीपोजिशन ऑफ हो जाएगा। क्या करने के बारे में, तो गाना गाने के बारे में, तो क्या हो जाएगा सिंगिंग अ सॉन्ग। आगे देखिए स्ट्रक्चर पे आधारित कुछ ट्रांसलेशन दिया गया है। कह रहा है कि राधा शादी करने की सोच रही है, है ना, शिवम वह नौकरी छोड़ने का सोच रहा है या शिवम वह नौकरी छोड़ने के बारे में सोच रहा है, राधा शादी करने के बारे में सोच रही है। हम लोग एक कार खरीदने का सोच रहे हैं या हम लोग एक कार खरीदने के बारे में सोच रहे हैं। दिशा एक घर खरीदने का सोच रही है या दिशा एक घर खरीदने के बारे में सोच रही है। मेरे पिताजी इस गाड़ी को बेचने का सोच रहे हैं या मेरे पिताजी इस गाड़ी को बेचने के बारे में सोच रहे हैं। चलिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।